Welcome to INEXT exam. आज है 2 अक्टूबर 2022 और 2 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। वृद्ध और उम्र दराज लोगों के साथ होने वाले भेदभाव, अपमानजनक व्यवहार और उपेक्षा को दूर करने के लिए और इन पर लगाम लगाने के लिए हर साल 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इस बार के अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस की थीम क्या है? बदलती दुनिया में वृद्ध जनों का अनुकरण। क्या है थीम? बदलती दुनिया में वृद्ध जनों का अनुकरण। और इसी को इंग्लिश में कहें तो resilience of older persons in changing world. क्या है? Resilience of older persons in a changing world. अच्छा, 1 अक्टूबर को ही विश्व शाकाहारी दिवस भी मनाया जाता है और 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस भी मनाया जाता है। तो 1 अक्टूबर को ये तीन इंपॉर्टेंट डे मनाए जाते हैं, तीनों आप याद रखिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने राज्य सतर्कता आयोग को भंग करने के लिए विधेयक पारित किया? तो अभी पंजाब की विधानसभा ने राज्य सतर्कता आयोग को भंग करने के लिए विधेयक पारित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पंजाब में जो राज्य सतर्कता आयोग है उसके लिए पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ये राजकोष पर एक बोझ है और इसके अलावा ये कुछ भी उपयोगी नहीं है, इसलिए इसको भंग करने के लिए विधेयक पारित किया गया है। अब पंजाब, तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। अभी पंजाब सरकार ने राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं को मासिक वजीफा देने की घोषणा की। पंजाब में एक विधायक एक पेंशन स्कीम लागू की गई।
पंजाब का खेल विभाग 29 अगस्त को इस बार खेड मेले का आयोजन किया था। पंजाब सरकार ने फ़िज़िकल स्टाम्प पेपर को खत्म कर दिया है और पंजाब के शिक्षा बोर्ड ने सिख इतिहास की तीन किताबों पर प्रतिबंध लगाया है। इतना आपको पंजाब के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो अभी Ajay Kumar Srivastava Indian Overseas Bank के एमडी एंड सीईओ अपॉइंट हुए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं अजय कुमार श्रीवास्तव और यही इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी एंड सीईओ अपॉइंट हुए हैं। अब इंडियन ओवरसीज बैंक इसकी स्थापना कब हुई? 1937 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? चेन्नई में। और इसके अब नए एमडी एंड सीईओ तो यही अपॉइंट हो गए हैं, अजय कुमार श्रीवास्तव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आसरा पेंशन शुरू की है? तो अभी तेलंगाना सरकार ने आसरा पेंशन शुरू की। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। तेलंगाना सरकार ने सभी गरीबों को पेंशन देने के लिए ये आसरा पेंशन शुरू की है। अब तेलंगाना तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना की गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन। अभी तेलंगाना सरकार अनुसूचित जाति के आरक्षण को छह प्रतिशत से बढ़ाकर दस प्रतिशत करेगी। भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित होगा। भारत का पहला थ्री प्रिंटेड मानव कॉर्निया हैदराबाद में विकसित हुआ है। तेलंगाना ने बोनालू महोत्सव शुरू हुआ। तेलंगाना सरकार ने टे हब सुविधा खोली है। एनटीपीसी ने भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना तेलंगाना में शुरू की। अच्छा तेलंगाना में कबल टाइगर रिजर्व है, अमराबाद टाइगर रिजर्व है, कासू ब्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क है, महावीर हरिणा वनस्थली नेशनल पार्क है। अच्छा तेलंगाना में कानुमा त्योहार मनाया जाता है, कानुमा त्योहार, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय खेलों में भवानी देवी ने कौन सा पदक जीता है? तो अभी राष्ट्रीय खेल गुजरात के गांधीनगर में चल रहे हैं। यहाँ पे भवानी देवी ने तलवारबाजी में स्वर्ण पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा भवानी देवी ने तलवारबाजी स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है और मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने प्रशांत द्वीप राष्ट्रों के साथ एक साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी अमेरिका ने प्रशांत द्वीप राष्ट्रों के साथ एक साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। चीन के बढ़ते सैन्य और आर्थिक प्रभाव के कारण अमेरिका ने प्रशांत द्वीप राष्ट्रों के साथ साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए।
अब अमेरिका, तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन। अमेरिका में अभी एक दशक के बाद पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया। अमेरिका की सीनेट ने गन कंट्रोल विधेयक पारित किया है। आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। अच्छा, भारत, इजराइल, यूएई और यूएस ने एक नया आई टू you to समूह बनाया है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कूप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। ये इंडिया और अमेरिका के बीच की इंपॉर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एक नई किताब अंबेडकर अ लाइफ लिखी है? तो अंबेडकर अ लाइफ ये बुक लिखी है शशि थरूर ने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये अंबेडकर की एक नई जीवनी लिखी है शशि थरूर ने। इस बुक का नाम आपको याद रखना है अंबेडकर अ लाइफ। अच्छा, अभी सोजर्ड मारिन ने एक नई किताब बिल पावर लिखी। अमित सिन्हा और जय भट्टाचार्य द्वारा लिखित पुस्तक do different the untold Dhoni, इसका अभी विमोचन किया गया। The journey of a nation 75 years of Indian economy, ये पुस्तक लिखी संजय बारू ने। अच्छा, अभी Dilip Kumar in the shadow of a legend, ये पुस्तक लिखी फैजल फारूकी ने और इन्हीं ने ये प्रकाशित की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने कितने यूक्रेनी क्षेत्रों पर नियंत्रण की घोषणा की? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल अफेयर्स का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। राष्ट्रपति पुतिन ने यूक्रेन के चार हिस्सों पर नियंत्रण की घोषणा कर दी है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है यूक्रेन का जो क्रीमिया हिस्सा है वो पहले से ही रसिया के नियंत्रण में था। अब रसिया ने यूक्रेन के चार और हिस्सों को अपने नियंत्रण में कर लिया है। ये घोषणा ऑफिशियली व्लादिमीर पुतिन ने की है। अब ये चार हिस्से कौन से हैं? डोनेट्स्क, लुहांस्क, खेरसोन और ज़ापोरिजिया। आप मैप में देखिए, ये जो चार हिस्से आपको दिखाई दे रहे हैं, डोनेट्स्क, लुहांस्क, खेरसोन और ज़ापोरिजिया, इन पर अब रूस ने ऑफिशियली अपना नियंत्रण घोषित कर दिया है। और इसमें आपको जो क्रीमिया दिख रहा है वो पहले से ही रूस के नियंत्रण में है। तो रूस के ये अब नए नियंत्रण के हिस्से हैं, ये आपको याद कर लेने हैं। अभी रूस और यूक्रेन का जो युद्ध हुआ था उसके बाद अब पुतिन ने ये ऑफिशियली चार हिस्सों पर अपने नियंत्रण की घोषणा कर दी है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी भारत के टॉप 25 स्टार्टअप्स की लिस्ट में कौन शीर्ष पर रहा? तो अभी लिंक्डइन ने भारत के टॉप 25 स्टार्टअप्स की लिस्ट जारी की, इसमें क्रेड फ़र्स्ट नंबर पर आया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। क्रेड फ़र्स्ट पे है, अपग्रेड सेकंड पे है और ग्रो थर्ड पे है। अच्छा, क्रेड फ़र्स्ट पे है तो क्रेड की स्थापना कब हुई थी? 2018 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और क्रेड के प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? कुणाल शाह। कुणाल शाह ही क्रेड के फाउंडर एंड सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने चौतरफा रणनीति की घोषणा की है? तो अभी उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने चौतरफा रणनीति की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। उड़ीसा सरकार ने प्रवर्तन, शिक्षा, सड़क और इंजीनियरिंग में सुधार के लिए चौतरफा रणनीति की घोषणा की। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने जनजातियों पर वैश्विक कोष जारी किया है। समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक उड़ीसा में है। ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। अच्छा, उड़ीसा की दो गाँव को यूनेस्को ने सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गाँव कौन से हैं? न्योलिया शाही और वेंकट रायपुर। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेंपल है, कोणार्क टेंपल है, जगन्नाथ टेंपल है। ये उड़ीसा के इंपोर्टेंट टेंपल हैं। अच्छा, उड़ीसा में भितरकनिका नेशनल पार्क है और नंदन कानन चिड़ियाघर भी उड़ीसा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने कहा जे ट्वेंटी शेरपा की तीसरी बैठक में भाग लिया? तो अभी अपने देश भारत की तरफ से जे ट्वेंटी शेरपा की तीसरी बैठक में इंडोनेशिया में पार्टिसिपेट किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब इंडोनेशिया, तो ये है मैप में इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है? जकार्ता। आपको पता है आसियान का हेडक्वार्टर भी जकार्ता में है और इंडोनेशिया ने अपनी कैपिटल को बोर्नियो आइलैंड पर ईस्ट कालीमंतन पर शिफ्ट करने की घोषणा की है। इंडोनेशिया की करेंसी क्या है? इंडोनेशियन रुपया। और इंडोनेशिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जोको विडोडो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा पेमेंट बैंक चालू वित्त वर्ष में डेढ़ लाख माइक्रो एटीएम लगाएगा? तो अभी एयरटेल पेमेंट बैंक चालू वित्त वर्ष में एक लाख पचास हजार माइक्रो एटीएम लगाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब एयरटेल पेमेंट बैंक, तो इसकी स्थापना कब हुई? 2017 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसकी प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड सीईओ कौन है? अनुब्रता विश्वास। कौन है? अनुब्रता विश्वास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हीरो मोटोकॉर्प का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? तो तेलुगु अभिनेता हैं रामचरण, इनको भी हीरो मोटोकॉर्प ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, ये हैं रामचरण और इन्हीं को हीरो मोटोकॉर्प ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है। अच्छा, अभी यूएई की प्रमुख स्वास्थ्य सेवा कंपनी बुर्जील होल्डिंग्स ने शाहरुख खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया। नॉयस ने अपनी नई स्मार्ट वॉच के लिए वाणी कपूर को ब्रांड एम्बेसडर बनाया। फैन कोड के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रवि शास्त्री। पोकरबाजी डॉट कॉम के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं शाहिद कपूर। और गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं M S Dhoni. Next question है, किस राज्य के राज्यपाल ने धर्मांतरण विरोधी विधेयक को मंजूरी दी? तो अभी कर्नाटक के राज्यपाल ने धर्मांतरण विरोधी विधेयक को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने विधानसभा में कन्नड़ भाषा व्यापक विकास विधेयक 2022 पेश किया। कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए एसा आउटरीच के साथ समझौता किया। एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा बेंगलुरु में खोली है। और कर्नाटक सरकार ने खिलाड़ियों को 2% आरक्षण देने की घोषणा की है। अच्छा, कर्नाटक में बांदीपुर नेशनल पार्क है, अंसी नेशनल पार्क है, नगरहोल नेशनल पार्क है, बनरकट्टा नेशनल पार्क है और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क है। कर्नाटक के दो डांस फेमस हैं, यक्षगण और डोलू कुनीता। कर्नाटक का एक गांव है मट्टूर गांव, ये इकलौता ऐसा गांव है जहां बोलचाल की भाषा में संस्कृत बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने मिसाइलों और हथियार प्रणालियों के निर्यात के लिए किस देश के साथ समझौता किया? तो अभी अपने देश भारत ने मिसाइलों और हथियार प्रणालियों के निर्यात के लिए अर्मेनिया के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब अर्मेनिया, तो ये है मैप में अर्मेनिया। अर्मेनिया की कैपिटल क्या है? यरेवन। अर्मेनिया की करेंसी क्या है? अर्मेनियन द्रहम। और अर्मेनिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? निकोल पशनियन। कौन है? निकोल पशनियन।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में 2021 में विदेशी पर्यटकों की संख्या कहाँ सबसे अधिक रही? तो 2021 में विदेशी पर्यटकों की संख्या सबसे अधिक महाराष्ट्र में रही है। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किस राज्य की पुल्लमपारा पंचायत देश की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत बनी? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.